ओम नमेशिवाय ओम नमेशिवाय दोस्तों आप सभी का आपके अपने चैनल में एक बार फिर से आपका बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभार है क्या आपका भी मन किसी काम को करने में नहीं लगता आपका मन बार बार किसी भी काम करने से उप जाता है आपको ऐसा लग जो को कैसे मजबूत करना बिल्कुल साधरन तरीकों से और तीसरी और मुख्य बात कि क्या वज़ा है जिससे पूरी सिच्वेशन जो हमारे सामने आकर खड़ी हो जाती है तो वीडियो को पूरा देखना अंतितक देखना और चीजों को बहुत बारिकी से समझ लेना ताक कि आ अगर अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जबूर करना अपने गुणली कानलिस आप हमसे करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन की उपर नंबर चली रहें अब वाट्सव पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते दोस्तों सबसे पहली और मुख्य बात है कि जब यह चीजों को लेकर बहुत जादा सोच रहें आपके मन में कोई डर है जो डर आपको बहुत हद तक खा रहा है तो पहली बात अगर इस चीज को पहला पॉइंट अगर आपको सही करना है तो जो हमारा काम हम कर रहे हैं उससे छोटे भागों में विभाजित कर दे थोड़ा कम क कम कम और कम जितने भी छोटे भाग ताकि आपको लगेगा कि बस इतना सा तो करना है और जब हम इतना इतना करके पूरा काम बहुत आसानी से कर सकते और मन को भी लगा सकते हैं इसमें महतपूर्ण जो भाग होता है राहू का होता है राहू हमेशा हमेशा डाइवर्ट करना चाहता है हमें वह इस्थिर नहीं रहने देना चाहता है क्योंकि अगर आप इस्थिर हो जाएंगे तो आपके सभी चीज़े पॉजिटीव है में हो जाएगी तो आपको ब्रहमीत डिस्टरब करने का उसका बहुत हद तक योगदान होता है इसलिए कभी भी इस तरह की तो चोटे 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 तरीकों में विभक्त करके उस काम को करें चोटी बात है खुद को बहुत जादा पॉजिटीव रखें गहरी और लंबी सांस ले ताकि आपके पास इतना ऑक्सिजन होगा उतना आपका मस्तिश काम करेंगा आपको अच्छी पॉजिटीव वैफ पाएंगे चोट पाचवी बात है नेगिटिविटी से दूर रहें नकारत्मक लोगों से दूर रहें और सबसे भात्मन बात खुद पर यकीन करें और अपने डर से जादा अपने भोले नात पर विश्वास करें आप अपने डर पर जितना यकीन कर रहें उससे जादा अप को सफलता मिलेगी अगर अच्छा लगाओ तो लाइक करना शेर करना कमेंट्स करना और में मैं शिवाएं